नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। दोस्तों, चाइना अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। वह एक बार फिर से एक बहुत बड़ी रिपोर्ट में खुलासा हुआ है, एक बहुत बड़े सच का, जिसमें चाइना ने भारत के पैंसठ में से 26 Patrolling स्थानों को, जहां पर भारतीय सेना Patrolling करती थी, उन्हें कब्जा लिया है। धीरे धीरे से कब्जा लिया है। क्यों, किस तरह से, सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे। कैसे भारत के 26 जगह चाइना के कब्जे में चली गई हैं, पैंसठ में से 26, यानी कि अभी सिर्फ 39 बच गए हैं। और चाइना लगातार धीरे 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 बढ़ता ही जा रहा है। ऐसा क्या कुछ और कैसे हुआ, ये सारा आपको इस वीडियो में बता रहे हैं। तो आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले अरुणाचल प्रदेश में चाइना की जो आर्मी थी और वहाँ के जो घुसपैठिए थे, वो जो अरुणाचल में हमारे देश के चरवाहे थे, उनमें उनका भेष बनाकर भारत में एंटर कर गए थे और घुसपैठ करके वापस भी निकल गए थे। इस चीज़ को देखते हुए भारत ने लद्दाख के कुछ क्षेत्रों में जो अपने चरवाहे थे उन्हें जाने की अनुमति नहीं दी थी और उन्हें बैन लगा दिया था कि वहाँ पर कोई नहीं जाएगा। इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए चाइना ने क्या किया कि चाइना ने धीरे धीरे से वहाँ पे अपने चरवाहे भेजने शुरू कर दिए। और इस चीज़ पर यहाँ पर क्या था कि भारतीय सेना ने Patrolling करनी भी बंद कर दी थी। तो यहाँ पर चाइना इसे बहुत ही बारीकी से देख रहा था, अपनी सबसे ऊंची चोटी पे कैमरे लगाकर वो ध्यान रखता है हर एक मोमेंट पर भारत की कि कौन सैनिक कहाँ पे घूम रहा है, किस Patrolling स्थान पर कितने सैनिक हैं, कहाँ कहाँ तक घूमते हैं, कहाँ पे Patrolling हो रही है, कहाँ पे नहीं हो रही है। उसने यही आइडेंटिफाई किया और अपने चरवाहे धीरे धीरे वहाँ पर भेजने शुरू किए। उसके बाद जब भारत को इस बात का पता लगा, जब वहाँ पे Patrolling हुई, तो वहाँ पर भारत ने अपनी नाराज़गी जताई कि ये भारतीय क्षेत्र है। तो चाइना ने कहा क्या कि यहाँ पर काफ़ी समय से ना आपकी कोई Patrolling है, ना ही आपका कोई चरवाहा आता है, इसके उलट यहाँ पर हमारे देश के चरवाहे आते हैं, तो ये क्षेत्र जो है वो हमारा हुआ। फिर काफ़ी विरोध के बाद में उसे buffer zone, buffer zone decide कर दिया जाता है, बफर जोन निर्धारित कर दिया जाता है कि यहाँ पे ना आप Patrolling करेंगे और ना हम Patrolling करेंगे, ये बफर जोन है, ये ना आपका है ना हमारा है। ऐसे में भारत को अपनी सीमा से, एलएसी से और भारत की सीमा के बीच में जो एलएसी पे होना चाहिए था, उसके अब काफ़ी पीछे आ गए हैं। तो ये हालत अब बनी हुई है। इस पर अब चर्चा हो रही है बहुत ज़ोरों शोरों से कि ऐसा क्या कुछ किया जाए कि चाइना को दोबारा से वापस भेजा जाए, क्योंकि चाइना पहले भी इंच इंच करके काफ़ी ज़मीन हड़पा चुका है भारत की, और वो अभी भी लगातार इसी काम पे लगा हुआ है। ऐसा नहीं है कि भारतीय सेना ऐसे नहीं करती, भारतीय सेना भी धीरे धीरे से कुछ पहाड़ियों पे और कुछ जगहों पे अपना कब्जा जमाती जा रही है, लेकिन वो इतना बड़ा क्षेत्र नहीं है जितना बड़ा चाइना ने कब्जा लिया है। ये एक सोचने वाली और बहुत ही गंभीर स्थिति है जिसे आप बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में देख सकते हैं। आप सिर्फ सर्च करना है गूगल पे, आपको ये जानकारी मिल जाएगी। जी हाँ, पैंसठ में से 26 जाना बहुत बड़ी बात है, और जिस पर यह भी नहीं कि कोई ऐसा कैसा चाइना का कब्जा हो जाना, उसे बफर जोन में चला जाना, भारत के हाथ से चला जाना, ये बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात है। तो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए। और भारतीय सेना अभी पूरी तरह से मुस्तैद है, वहाँ पर अपना काम कर रही है, पूरा काम सब कुछ बहुत अच्छे से लगी हुई है। भारतीय सेना के लिए एक लाइक ज़रूर हो जाइए और भारत के इस चैनल को आप Bharat नाम के इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि अभी फ़िलहाल हम आपको बहुत अच्छी अच्छी न्यूज़ आगे वाले टाइम पर दे रहे हैं, एक से बढ़कर एक न्यूज़। नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat.